Welcome to maya share channel. आज हम लोग बात करने वाले हैं HCL टेक्नोलॉजी का, और ये मैंने डेली टाइम फ्रेम रखा है और डेली टाइम फ्रेम पे हम लोग एनालिसिस करेंगे इस स्टॉक का, और हम लोग पूरे डिटेल इसके बारे में जानेंगे कि इसमें कहाँ पे हम लोग को ट्रेड में एंट्री करना है और क्या हम लोग का टारगेट होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा, इसके बारे में हम लोग अच्छे से एनालिसिस करेंगे। उसके बाद हम लोग इसमें ट्रेड लेंगे और एक अच्छा प्रॉफिट इसमें बन सकता है। तो आप देखिए पूरे वीडियो को और समझिए कि इसमें कहाँ पे ट्रेड लेना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपका एक लाइक मेरे लिए मोटिवेशन का कारण बन सकता है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, पहले आते हैं हम लोग थोड़ा सा इसका फंडामेंटल के बारे में जान लेते हैं कि फंडामेंटल में क्या चल रहा है और क्या ये कैसे बिहेव करता है, क्या इसका प्रोसेस रहा है, पहले का हिस्ट्री क्या रहा है। तो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे कि अगर वन ईयर का इसका चार्ट देखें हम लोग तो वन ईयर में ये 891 का ये लो लगा चुका है और ये लो लगाने के बाद आप लोग देख पा रहे होंगे कि ये वन और इसका जो रिटर्निंग रेट है उसका वन ईयर में एटीन परसेंट का ये रिटर्न दिया है। आ, उसके बाद आप लोग देख पाएंगे कि यहाँ जो हम लोग अगर वन मंथ के बात करें तो वन मंथ में एक डाउनफॉल रहा है और वन मंथ में ये जो स्टॉक है थर्टीन परसेंट यहाँ पे ये डाउन साइड मूव किया है और तेरह परसेंट का हम लोग का लॉस हुआ है इस स्टॉक में। और अगर हम लोग मैक्सिमम टाइम की अगर बात करें तो मैक्सिमम टाइम में ये बुलिश ही रहा है और आप लोग देख पा रहे होंगे कि वन ईयर में एटीन परसेंट, फाइव ईयर्स में आप लोग देख पाएंगे इसका जो रिटर्निंग रेट है वो है one hundred seventy three percent का ये रिटर्न दिया है फाइव ईयर्स में। और मैक्सिमम अगर टाइम देखें हम लोग तो इसका जो रिटर्निंग रेट रहा है वो रहा है नाइन हंड्रेड सेवन परसेंट का रिटर्न किया है और लो लगा चुका है ट्वेल्व रुपीज़ का। अगर हम लोग डेली में बात करें, डेली के टाइम फ्रेम पे, तो डेली टाइम फ्रेम में आप लोग देख सकते हैं कि आज के मार्केट में ये स्टॉक अबाउट टू ढाई परसेंट ये भाग चुका है, two point four one percent ये भागा है। और हम लोग का जो टारगेट, जो आज का लो लगाया है वो इलेवन हंड्रेड थर्टीन थ्री का ये लो लगाया है। तो इसके बारे में ये रहा कि ओवरव्यू हम लोग देख लिए कि ये स्टॉक एक अपर साइड का परफॉर्मेंस से करते आ रहा है। बस वन मंथ में ये एक थोड़ा सा रिट्रेसमेंट किया है और हम लोग को रिट्रेसमेंट पे एंट्री बनाना है, तो इसके बारे में हम लोग पूरे एनालिसिस करेंगे।
अब चलते हैं हम लोग थोड़ा सा इसके और भी जानकारी ले सकते हैं कि अगर हम लोग देखें यहाँ कि फॉरकास्ट में क्या है तो इसको बाइंग करने के लिए सजेशन जो किए हैं ट्रेडर्स वो 75 परसेंट एनालिस्ट जो बोले हैं वो बाई करने के लिए बोले हैं। आप लोग देख सकते हैं कि 70 परसेंट एनालिस्ट सजेस्टेड कर रहे हैं इसको बाई करने के लिए। और यहीं अगर हम बात करें फाइनेंशियल का, तो फाइनेंशियल में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कि आप लोग पर ईयर ये बहुत ही अच्छा एक टोटल रेवेन्यू कर रहा है और बहुत ही अच्छा प्रॉफिट कर रहा है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कि इसका जो रेवेन्यू है ये बढ़ते जा रहा है। एटीन में था fifty one thousand seven hundred ninety nine था और नाइनटीन में था sixty one thousand three seven zero. और आप लोग यहाँ देख पा रहे होंगे जो दिसंबर का आया है जो इसका रेवेन्यू वो 2021 में तो वो हो गया है seven seventy six thousand three hundred six हो गया है। तो इस तरह से आप लोग देख सकते हैं कि ये स्टॉक जो है एक बहुत ही अच्छा मोमेंटम कर रहा है और परफॉर्मेंस भी अच्छा कर रहा है। अगर हम यही बात करें अगर होल्डिंग का, तो होल्डिंग में आप लोग देख पाएंगे कि इसकी जो होल्डिंग है जो वो टू दिसंबर 2021 में आप लोग देख पाएंगे कि यहाँ जो इसका होल्डर है, ये इंक्रीज़ करते जा रहा है और आप लोग देख पाएंगे ये इंक्रीज़ करते जा रहा है। वो सेवन परसेंट एट था, फिर से eight point nine five nine तक चला गया है। और आप लोग देख पा रहे होंगे कि अगर म्यूचुअल फंड्स का ये इंक्रीजिंग है और म्यूचुअल फंड्स का ये बढ़ते जा रहा है ग्राफ, वो लोग होल्ड करते जा रहे हैं। अगर प्रोमोटर की यही बात करें कि प्रोमोटर क्या होल्डिंग रखा है, तो ये सिक्सटी पॉइंट थ्री परसेंट का ये होल्डिंग रखा है और ये अपने होल्डिंग को सस्टेन किया हुआ है, ये नहीं ना बढ़ा रहा है नहीं घटा रहा है इसको, ये एक सिक्सटी परसेंट अपना होल्ड करके रखा हुआ है। अगर अदर डोमेस्टिक इंडस्ट्री की बात करें तो इसमें थोड़ी सी यहाँ पे सेलिंग आई हुई थी, फिर से बाइंग होने लगी है। और आप लोग देख पाएंगे कि और फॉरेनर इंडे की बात करें तो फॉरेनर जो है वो लगातार इस स्टॉक को बेच रहे हैं और यहाँ से एक डाउन साइड जो कि एक अच्छा सिंबल नहीं है, बल बट अभी जो हम लोग का थोड़ा सा कोरोना वायरस के कारण से ये भी हो सकता है कि जो फॉरेनर है वो इंडस्ट्री वो यहाँ से पैसा निकाल रहे हैं।
अब हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ा सा इसके रिटेलर एंड अदर का। तो रिटेलर में आप लोग देख पा रहे होंगे कि ये जो इसका परसेंटेज है वो बीच में घटा हुआ था सितंबर में, फिर दिसंबर में इसमें परसेंटेज बढ़ा हुआ है। तो ये एक गुड भी साइन है, लेकिन रिटेलर के उतना ज़्यादा ख्याल नहीं रखा जाता है। ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेनर और प्रमोटर जो होते हैं उनको होल्डिंग के लिए देखा जाता है। तो अब चलते हैं हम लोग चार्ट पे और चार्ट पे समझते हैं कि इस स्टॉक को क्या करना है और क्या हम लोग का टारगेट होगा, इसके बारे में हम लोग एनालिसिस करेंगे। तो चलिए हम लोग चलते हैं चार्ट पे। अगर अगर हम चार्ट पे आते हैं तो हम लोग अब आ चुके हैं चार्ट पे और देख पा रहे होंगे आपकी ये मैंने डेली टाइम फ्रेम लगा रखा है और डेली टाइम फ्रेम पे ये स्टॉक एक डाउन साइड परफॉर्मेंस कर रहा था। आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहाँ से ये लगातार इसमें एक सेलिंग आई हुई है और ये ट्रेंड लाइन को अब ब्रेक कर रहा है और ब्रेक करने के बाद अगर फ्रेंड्स इस ये HCL टेक ने इस लेवल को अगर क्रॉस करता है eleven hundred eleven hundred seventy four के लेवल को ये ब्रेक करता है इस लेवल को, तो हम लोग बाइंग साइड पोजीशन बनाएंगे, अदरवाइज हम लोग वेट करेंगे। और जब हम लोग यहाँ पे बाइंग करेंगे 1174 के आसपास, अभी चल रहा है जो स्टॉक का प्राइस वो 1166 का अभी प्राइस चल रहा है, करंट प्राइस इसका है। और हम लोगों को थोड़ा सा वेट करना है और इसमें एंट्री बनाने के लिए सोचना है और हम लोग एंट्री बनाएंगे। और जो हम लोग का टारगेट, जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा हम लोग का, यहाँ आप लोग देख पा रहे होंगे कि इसका जो फर्स्ट टारगेट हम लोग का आएगा twelve hundred, twelve hundred seventy three का हम लोग को टारगेट अचीव करने को मिल सकता है। और जो हम लोग का सेकेंड टारगेट होगा वो होगा हम लोग का 1366 का हम लोग को टारगेट देखने को मिल सकता है इस स्टॉक में। ये एक बहुत ही अच्छा पैटर्न बनाया है जिसमें आप लोग देख सकते हैं कि ये एक लाइक डब्ल्यू पैटर्न फॉर्मेशन कर रहा है और डब्ल्यू पैटर्न जब बनता है तो ये स्टॉक बहुत ही बुलिश हो जाता है। और यहाँ पे जब हम लोग को वेट करेंगे, अगर यहाँ से ये ब्रेक करके और टेस्ट करके अगर फिर से अपर साइड जाता है तो हम लोग फिर से इसमें हम लोग एंट्री यहाँ पे बना सकते हैं। लेकिन सबसे पहले ये इसको ब्रेक करना चाहिए 1174 के लेवल को, और ये अगर ये ब्रेक करता है तो हम लोग एंट्री बनाएंगे इस स्टॉक में और हम लोग को एक अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। अगर हम बात करें अगर शॉर्टर टाइम फ्रेम पे तो अगर शॉर्टर टाइम फ्रेम पे हम लोग अगर 15 मिनट चार्ट को अगर लगाते हैं, अगर 15 मिनट हम लोग चार्ट लगाते हैं तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि कुछ इस तरह से वो ड्रॉ किया गया है। और हम लोग को जो एंट्री बनाना है बिल्कुल इसी लेवल के पास, अगर यहाँ से रिजेक्शन लेता है तो हम लोग को वेट करना है और वेट करना है। अगर फिर से अगर इधर 1100 के आसपास आता है तब भी हम लोग एंट्री बना सकते हैं, और नहीं तो अगर इसको ब्रेक करता है तब हम लोग एंट्री बनाएंगे। अगर यहाँ से रिजेक्शन होता है तो हम लोग इधर बीच में कहीं पे भी एंट्री नहीं बनाएंगे, क्योंकि अगर यहाँ से जब स्टॉक रिवर्स होगा तो ये डेफिनेटली जो आएगा वो 1100 के आसपास देखने को मिल सकता है आप लोगों को। ट्रेडर्स, अगर हम लोग इसके कैंडल के बात करें, अगर इसमें कैंडल किस तरह का बना हुआ है तो इसके बारे में अगर हम लोग बात करते हैं तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि ये एक हैमर, इन्वर्टेड हैमर कैंडल है और इन्वर्टेड हैमर कैंडल एक बुलिश रिवर्सल कैंडल होता है, जिससे के मदद से हम लोग किसी भी स्टॉक के वो रिवर्स होने का संभावनाएं रख सकते हैं। और देख पा रहे होंगे कि ये जब एक इन्वर्टेड हैमर का जब फॉर्मेशन यहाँ पे हुआ है तो यहाँ से स्टॉक क्या हुआ, ये एक बुलिश रिवर्सल हो गया। और यहाँ से जो एक बियर ट्रेंड चल रहा था, एक जो डाउन साइड का आ, आ, ट्रेंड चल रहा था वो उसमें चेंजिंग आया और इसके जो अपर साइड में ये जब ब्रेक किया है तो हम लोग को अगर एंट्री बनाना होता तो अगर थोड़ा सा अर्लियर अगर रिस्क लेना चाहते चाह रहे थे तो आप यहाँ पे ट्रेड बना सकते हैं और इस कैंडल के डाउन में हम लोग स्टॉप लॉस अपना रख सकते थे। लेकिन रिस्क लेने से अच्छा है थोड़ा सा बेस्ट कंफर्मेशन के साथ हम लोग अगर ट्रेड बनाते हैं तो हम लोग को लॉस होने लॉस होने का बहुत ही प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है और हम लोग को एक अच्छा प्रॉफिट भी मिलेगा और हम लोग को ज़्यादा उसमें भय नहीं रहेगा कि हमारा ये जो ट्रेड है ये रॉन्ग हो सकता है। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये एक इन्वर्टेड हैमर के मदद से किस तरह से ये रिवर्स हुआ है। और अगर इन्वर्टेड हैमर के बारे में अगर आप नहीं जानते हैं तो इन्वर्टेड हैमर को जानने के लिए आप Maya shares डॉट कॉम पे आ जाइएगा और Maya shares डॉट कॉम पे आने के बाद आप लोग देख पाएंगे कि जब Maya shares डॉट कॉम पे आइएगा तो यहाँ inverted hammer and shooting star candlestick in Hindi में लिखा गया है और बहुत ही बेटर तरीका से लिखा गया है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ये पूरे यहाँ पे अगर हम लोग ओपन करते हैं अगर इसको वो inverted hammer and shooting star को, तो आप लोग यहाँ दोनों में देख सकते हैं क्या डिफरेंस है। इन्वर्टेड हैमर और इन्वर्टेड शूटिंग स्टार दोनों बिल्कुल सेम तरह का कैंडल बनाता है और एक जो है कि दोनों हो ट्रेंड रिवर्सल कैंडल है और आप लोग यहाँ से अच्छा जानकारी ले सकते हैं और सीख सकते हैं कि हैमर कैंडलस्टिक किस तरह से वर्क करता है। यहाँ पे आप लोगों को चार्ट पे भी समझाया गया है कि कहाँ पे हम लोग को ट्रेड करना है और कहाँ पे हम लोग को एंट्री बनाना है। उसी अनुसार अगर आप लोग एनालिसिस अपने से भी खुद से भी कर सकते हैं। अगर आप लोगों को कैंडल के बारे में जानकारी है और ट्रेंड लाइन के बारे में जानकारी है और चार्ट पैटर्न के बारे में अगर जानकारी है तो। अगर आप हमारे साथ लाइव मार्केट में जुड़ना चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है और वहाँ से आप जा कर के मेरे टेलीग्राम ज्वाइन करके आप लाइव मार्केट में आप हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं। उसमें कमेंट करने का ऑप्शन है और कमेंट करके आप कोई भी ट्रेड के बारे में हमसे पूछ सकते हैं और सजेस्ट ले सकते हैं। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो भाई चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।